नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, किसी भी बीमारी का रामबाण इलाज है जो आज हम आपको तेल बता रहे हैं। ये इस तेल में छुपे हैं अनेकों फायदे। हमें स्वास्थ्य संबंधी कोई भी समस्या होती है तो हम उसे ठीक करने के लिए डॉक्टर या दवाइयों का सहारा लेते हैं, लेकिन फिर भी पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाते। अगर हम कहें कि अपनी किसी भी बीमारी का कारगर इलाज आप घर बैठे कर सकते हैं तो आपको शायद हमारी बातों पर यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे ऑयल के बारे में जिसमें गंभीर से गंभीर बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है। जी हाँ, कलौंजी का तेल। कलौंजी का इतिहास सालों पुराना है। सदियों से इसका उपयोग मसाले और दवाइयों के रूप में किया जा रहा है। इसके औषधीय गुणों के चलते ही कहा जाता है कि कलौंजी के तेल में हर मर्ज का इलाज है सिवाय मौत के। कलौंजी का तेल पोषक तत्वों से भरपूर होता है। कलौंजी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा जैसे हंड्रेड से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करते हैं। रामबाण औषधि के रूप में प्रयोग होती है ये कलौंजी। कलौंजी का तेल कैंसर, डायबिटीज, सर्दी, जुकाम, पीलिया, बवासीर, मोतियाबिंद की आरंभिक अवस्था, कान के दर्द, सफ़ेद दाग, लकवा, माइग्रेन, खांसी, बुखार, गंजापन जैसी बीमारियों से लड़ने की क्षमता रखता है। आइए जानते हैं सबसे पहले कैंसर में कैसे कार्य करता है ये। कलौंजी का तेल शरीर में कैंसर की कोशिकाओं को विकसित होने से रोकता है और उन्हें नष्ट करता है। यह कैंसर रोगियों में स्वस्थ कोशिकाओं की रक्षा करता है। कैंसर से पीड़ित व्यक्ति को कलौंजी के तेल की आधी बड़ी चम्मच को एक ग्लास अंगूर के रस में मिलाकर दिन में तीन बार लेना चाहिए। इसके बाद एचआईवी में, जी हाँ, एचआईवी एड्स, कलौंजी के औषधीय गुणों की जांच के लिए अमेरिका में एक शोध के दौरान एचआईवी पीड़ित व्यक्तियों को रोज कलौंजी, लहसुन और शहद का कैप्सूल दिया गया। कुछ दिनों बाद यह पाया गया कि पीड़ित व्यक्ति में शरीर की रक्षा करने वाली टी फोर और टी एट लिम्फेटिक कोशिकाओं की संख्या में आश्चर्यजनक रूप से बढ़ोतरी हुई थी। इसके बाद खांसी और दमा में, खांसी और दमा की शिकायत होने पर छाती और पीठ पर कलौंजी के तेल की मालिश करें। तीन चम्मच कलौंजी का तेल रोज पिएं और पानी में तेल डालकर उसका भाप लें, लाभ होगा। डायबिटीज़ में, डायबिटीज़ के मरीजों को एक कप कलौंजी के बीज, एक कप राई, आधा कप अनार के छिलके को पीसकर चूर्ण बना लेना चाहिए। आधे चम्मच कलौंजी के तेल के साथ इस चूर्ण को रोज नाश्ते के पहले एक महीने तक लेने से आराम मिलता है। इसके बाद किडनी स्टोन के लिए पाव भर पीसी हुई कलौंजी को शहद में अच्छी तरह से मिला लें। इसमें दो चम्मच मिश्रण और एक चम्मच कलौंजी के तेल को एक कप गर्म पानी के साथ मिलाकर रोज नाश्ते से पहले लें। गुर्दे की पथरी से परेशान लोगों को कलौंजी का तेल फायदा करता है। इसके बाद हृदय रोग और ब्लड प्रेशर में जब भी कोई गर्म पेय में उसमें एक चम्मच कलौंजी का तेल मिला लिया जाए, तीन दिन में एक बार पूरे शरीर पर तेल से मालिश की जाए, आधा घंटा धूप का सेवन किया जाए, लगातार एक महीने तक अगर ऐसा आप करते हैं तो पीड़ित को आराम मिलता है, यानी कि हृदय रोग और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाता है। सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग, शरीर पर सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग हो जाने पर पंद्रह दिन तक रोजाना पहले सेब का सिरका शरीर पर मलें, फिर कलौंजी का तेल मलें, लाभ होगा। कमर दर्द और गठिया में कलौंजी के तेल को हल्का गर्म करके जहां दर्द हो रहा है वहां मालिश करें और एक चम्मच कलौंजी का तेल दिन में तीन बार सेवन करें। पंद्रह दिनों में बहुत आराम मिलेगा। सिर दर्द के लिए लगातार सिर दर्द होने पर माथे और सिर के दोनों तरफ कान के आसपास कलौंजी का तेल लगाएं और नाश्ते के पहले एक चम्मच तेल का सेवन करें। कुछ सप्ताह बाद सिर दर्द पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। आँखों की समस्या के लिए रोज सोने से पहले पलकों और आंखों के आसपास कलौंजी का तेल लगाने और एक चम्मच तेल को एक कप गाजर के रस के साथ एक महीने तक लेने से नेत्र रोग से पीड़ित व्यक्ति को फायदा होता है। मानसिक तनाव को दूर करता है ये। जी हाँ, एक चाय की प्याली में एक बड़ी चम्मच कलौंजी का तेल डालकर लेने से मन शांत होता है और तनाव कम होता है। एक चम्मच तेल 100 ग्राम उबले हुए पुदीने के साथ खाने से यादाश्त अच्छी होती है। स्त्री के गुप्त रोगों के लिए स्त्रियों के रोग जैसे श्वेत प्रदर, रक्त प्रदर, डिलीवरी के बाद दुर्बलता एवं रक्त स्राव में कलौंजी का तेल काफ़ी फायदेमंद होता है। थोड़े से पुदीने की पत्तियों को दो ग्लास पानी में डालकर उबालें, आधा चम्मच कलौंजी का तेल डालकर दिन में दो बार पिएं। बैंगन, अचार, अंडा और मछली से परहेज करें, यानी कि ध्यान रखें कि आपको मांसाहारी भोजन का सेवन नहीं करना है। इसके बाद पुरुषों के गुप्त रोगों में स्वप्न दोष, स्तंभन दोष, नपुंसकता जैसे रोगों में एक कप सेब के रस में आधा चम्मच तेल मिलाकर दिन में दो बार 21 दिन तक पिएं। थोड़ा सा तेल गुप्तांग पर रोज मलने से फायदा होता है। बालों की समस्या को भी ये दूर करता है। जी हाँ, बालों में नींबू का रस अच्छी तरह से लगाएं, 15 मिनट बाद बालों को शैम्पू कर लें एवं अच्छी तरह से धोकर सुखा लें। सूखे बालों में कलौंजी का तेल लगाएं। एक सप्ताह के उपचार के बाद बालों का झड़ना बंद हो जाएगा। बालों में रूसी होने पर 10 ग्राम कलौंजी का तेल, 30 ग्राम जैतून का तेल हल्का गर्म करें, उसमें 30 ग्राम पीसी हुई मेहंदी को मिलाकर बालों में लगाएं और आधे घंटे बाद बालों को धो करके शैम्पू कर लें। इसके बाद है सुंदर और आकर्षक चेहरे के लिए। जी हाँ, एक चम्मच कलौंजी का तेल लीजिए, एक चम्मच जैतून का तेल मिला लीजिए उसमें और चेहरे पर मसाज कीजिए। एक घंटे बाद चेहरे को धो लीजिए, कुछ दिनों में आपका चेहरा चमक उठेगा। तो देखा आपने, दुकान पर आसानी से मिलने वाले कलौंजी के तेल में कितने सारे फायदे छुपे हुए होते हैं। अगर आप भी हमेशा स्वस्थ और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो रोज़ाना कलौंजी के तेल का इस्तेमाल करें, आप स्वस्थ रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।